हेलो किसान भाइयों, आज मैं Oxfendazole और Ivermectin Bolus के बारे में बताने वाला हूँ। किलवार्म जो कपिला का आता है, बहुत से पशुओं में खाने की दिक्कत रहती है, ये जो इसमें वार्म रहते हैं, जो कीड़े बन जाते हैं छोटे पशुओं में। और इसका पहचान आप किस तरह कर सकते हैं, जैसा अभी ये इसका पतला पतला हो जाता है और आँखों से पानी आना, और इसमें आप इसका थोड़ा पहचान सकते हैं। और थोड़ा सा जो है, जो पशुओं में थोड़ा सा ढेबरापन आ जाता है, उससे उसकी बॉडी में आपको वो जो कील रहते हैं इसमें वार्म रहते हैं, इससे आपका जो है डाइजेशन सिस्टम ख़राब हो जाता है और पशु दूध देना कम कर देता है। तो इसके लिए ये काफ़ी ज़बरदस्त है कपिला का। तो इसको देने का खुराक कैसा है, किस तरह आपको देना है किसान भाइयों, इसका भी मैं पूरा इन्फॉर्मेशन बता दूंगा। अभी तीन साढ़े तीन साल का इसमें पशु है और इससे बड़े पशु के लिए आप एक स्पेशल इसमें सेपरेटली भी यूज कर सकते हैं। तो इसका देने का विधि मैं बताना चाहता हूँ आपको। इसमें Oxfendazole and Ivermectin Bolus है जो किलवार्म से आता है, एक एक बॉल्स BOLUS है। तो इसको देने का तरीका किस तरीके का है, तो ये जो है, ये जो टैबलेट है, आप बड़ा आपका पशु है तो उसको एक दे सकते हैं। और देने का तरीका ये है, सुबह खाली पेट दे, और खाली पेट देने के बाद में तीन घंटे तक कोई आपको खाद इसको खिलाना नहीं है, कोई भी कोई भी हरा चारा सूखा चारा कोई भी देना नहीं है। तीन घंटे के बाद में आप सूखा चारा खिला सकते हो और उसके बाद में इसको पानी पिला सकते हो। तो बड़ा पशु है आपका तो ये पूरा गोली देना है और डायरेक्ट इसके टंग पे देना है, जीभ पे से आपको खिला देना है, किसी के साथ चारे के साथ पानी के साथ नहीं खिलाना है। और आपको इसमें छोटा पशु है जैसा अभी दो तीन साल का है तो इसमें से आधा आधा आप आधा गोली टैबलेट इसका दे सकते हैं। तो इस तरह पशु को देने के बाद में इसका डाइजेशन सिस्टम हो जाता है क्लियर और ये खाने पीने लग जाता है और दूध में भी बढ़ जाता है। तो इसका एक बेनिफिट और भी है, और जैसा इसमें कि बॉडी में जो है जानवर के जो आपने जो पशु है उसके चमड़ी में चमक आ जाती है और इसके जो ग्रो डाइजेशन सिस्टम है उसमें इसका परफेक्ट बेनिफिट आपको मिलना चालू हो जाता है। और बहुत से भाई किसान भाई इसको हमारे पशुओं को खिलाते पिलाते हैं मगर उसको लगता नहीं है, तो ये वार्म की वजह से होता है, कीड़े बन जाते हैं इनके शरीर में। जो अभी ये चब के जो पशु आ रहे हैं उसमें ज़्यादातर जो दूध ज़्यादा पैदावार में दूध देने वाले हैं उसी में ज़्यादा ये दिक्कत आती है। जैसा अभी कोई आ, देसी है, गाय है, जैसा देसी पशु है उसमें कोई ज़्यादा नहीं आता है, मगर उनको भी देना चाहिए, ये अच्छा रहता है। तो इसका देने का तरीका एक है कि जैसा आप हर एक ढाई तीन महीने के बाद में एक गोली आपको देना है। जैसा अभी छोटा पशु है तो इसको आधी दे सकते हैं। तीन तीन महीने के बाद में आपको आ, साल में चार बार रिपीट करना है इसको। और इसको देने के बाद में को तीन घंटा पूरा कंप्लीट वेट करना है और उसके बाद में इसको सूखा चारा तीन घंटे के बाद में आप दे सकते हो। और आपके पशुओं को जो इसमें कैसा रहता है, इनका डाइजेस्टिव सिस्टम जो खाते पीते हैं और उसी को वो रिवर्स करके उसी को डाइजेशन में होता है तो उससे क्या हो जाए, उसमें पाव के जो ये खुर रहते हैं, इससे वो कीड़े आपके खाद के द्वारा उसमें उनके पेट में चले जाते हैं। तो और जैसा कोई अशुद्ध पानी पिला देते हैं, आप खा, अशुद्ध खाना उसको खिला देते हैं तो उसी से इसमें वार्म वो कीड़े बनने शुरुआत हो जाते हैं। तो इसके लिए अच्छा सा इसको देखभाल करें गोठे की और अच्छा सा इसको मेंटेन करके आप सेहत के लिए ध्यान देंगे तो इसको कभी भी आपके पशुओं में कीड़े की संभावना नहीं होगी और खाएगा पिएगा भरपूर और उसको तबीयत भी अच्छी रहेगी। तो बस आज के लिए दोस्तों इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।